नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है competition community में और संग्राम सीरीज के तहत हम आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं पेपर सेवन पार्ट टू राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थान और स्पोर्ट्स से संबंधित यह सेक्शन। और इसमें आज हम देखने वाले हैं एसडीआर के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक यहां पर हम डील करने वाले हैं। जब तक हम यहाँ पे इसके अंदर की चीजों को नहीं समझेंगे तो इस प्रकार के जब भी आपके पास बड़े क्वेश्चंस आएंगे या थोड़े से लॉन्ग आंसर में आएंगे तो आपको लिखने में वहां पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अभी तक जो हमने यहाँ पे क्वेश्चन जो देखा है, जो हमारा पैटर्न रहा है पेपर सेवन पार्ट टू का, उसमें ज्यादातर जो क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं वो यूनाइटेड नेशंस और उनके एसोसिएट यानी कि जितने भी इससे संबंधित संस्थाएं हैं उनसे क्वेश्चंस आपको दी गई हैं। वैसे भी सिलेबस में अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो ज्यादातर आपका पार्ट डायरेक्टली यूएन वाला पार्ट ही आपको वहां पे नजर आएगा। यूएन के जितने हमारे पास जो पांच सिक्स बॉडीज हैं, पांचवी खैर एक तो हट चुकी है, ट्रस्टीशिप जो काउंसिल है आपका न्यास परिषद है, अब उसका अस्तित्व नहीं है। मेन जो आपके पांच जो पार्ट होते हैं जैसे कि महासभा हो गया, सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद तो बहुत बहुत वेरी वेरी आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। और उसके बाद है आर्थिक सामाजिक जो परिषद होता है, उसमें बहुत सारे एजेंसीज हैं, कार्यात्मक आयोग हैं, क्षेत्रीय संगठन है एंड ऑल। तो उसी के तहत हम बहुत सारे जो फंक्शनल जो हमारे कमीशंस होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, उसमें से हम दो बड़े वित्तीय संस्थान पढ़ते हैं, एक आईएमएफ होता है और एक हमारा वर्ल्ड बैंक होता है। उस आईएमएफ के अंतर्गत हम देखते हैं एक विशेष राइट्स होता है जिसको हम लोग स्पेशल ड्राइंग राइट्स कहते हैं, विशेष आहरण अधिकार कहते हैं। ये होता है आपका जिसको हमको आज यहां पर पढ़ना है। तो मोटा मोटी अगर मैं यूं कहूं तो यूएन और यूएन के अंतर्गत फिर उनके एजेंसीज, एजेंसीज के अंतर्गत फिर उसके भाग, उस भाग के अंतर्गत जो हमारे वित्तीय संस्थान आईएमएफ, और इस आईएमएफ के अंतर्गत हम यहां पर आज देख रहे हैं एसडीआर। ठीक है, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स रहते हैं वो लाइक सर इतने सारी संस्थाएं हैं, इतने सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कितने को करे कितने को छोड़े। तो यार देखो, मैंने जब स्टार्ट इसके ओरिएंटेशन लेक्चर्स मैंने दी थी, मैंने लेकर आया था लाइव सेशन जब लेकर आया था, उस दौरान भी मैंने कहा था कि ऐसे संस्था जो हाल ही के वर्षों में जो ज्यादा चर्चित रहे हैं, जो ज्यादा न्यूज में रहे हैं, कहने का उसका बड़ा रोल रहा है भारत के लिए, उसकी कुछ भूमिकाएं रही हैं, तो आप जरूर उसको करें। भारत उसका सदस्य रहा है, स्थापना करता रहा है, कुछ विशेष वर्ष रहा है, कुछ बड़ा सिग्निफिकेंस रहा है, है ना, चर्चा में रहा है, तो आप जरूर उसको करें। कोई दूसरी संस्था है जो बहुत ज्यादा चर्चा में रही तो आप उनको करें। अदरवाइज आप इस सेक्शन को बहुत पहले से आप रेडी कर लिए तो अच्छी बात है। एकदम लास्ट लास्ट में आप करें तो एकदम टू द पॉइंट आप करें, मतलब स्ट्रिक्ट रहे अपने पॉइंट पे, क्योंकि आप नंबर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आप पंद्रह बीस करके जाते हैं, क्वेश्चन वहां से ना करके कहीं और से आएगा तो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा लगेगा कि काश मैं ये पढ़ लिया होता, बजाय आप जो है उन चीजों को पढ़ें या उस सब्जेक्ट को ध्यान दें जो डायरेक्टली आपके सिलेबस में है। ये चूंकि डायरेक्टली पार्ट है, क्वेश्चन यहां से आ सकता है, संभावित है एसडीआर क्या होता है और इसके क्या-क्या नियम है, कैसे कैसे रूल्स एंड ऑल, वो सारी चीजें यहाँ पर आपको दी जा सकती हैं। इसलिए भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि प्रत्येक पांच वर्ष में जो है इसकी रिव्यू करी जाती है, समीक्षा करी जाती है। लास्ट ईयर अगेन इसको किया गया है और कुछ जो बास्केट्स हैं या जो कुछ आपकी करेंसीज हैं उसमें कुछ बढ़ाव और कुछ कमी आपको देखने को मिली है, इसलिए संभावित है कि शायद इस बार इसको यहां से प्रश्न आपको पूछा जा सके। बड़े क्वेश्चन के रूप में भी पूछ सकता है, छोटे क्वेश्चन के लिए तो हम इसको लिए तैयार है ही, दो और चार नंबर के लिए तो आपको रेडी है ही। आइए समझते हैं एसडीआर के बारे में, ठीक है। सो एसडीआर पहले तो सबसे पहले आप इसका फुल फॉर्म आप, क्योंकि देखो डायरेक्टली क्वेश्चन भी आ सकते हैं भाई इसका फुल फॉर्म क्या है, तो आप पहले तो आप फुल फॉर्म बता दीजिएगा, स्पेशल ड्राइंग राइट्स। हिंदी में अगर हम कहें, हिंदी होने वाले बच्चों के लिए दोनों लिबर्टी होती है भाई, आपको इस प्रकार से लिखना है और साथ ही साथ आपको हिंदी में तो लिखना ही है, विशेष आहरण अधिकार, विशेष आहरण अधिकार। अच्छा, ये आईएमएफ में होता है और ये स्पेशल बॉक्स कहा जाता है या इसी को हम एसडीआर बॉक्स कहते हैं। सर ये होता क्या चीज है पहले हमको बता दीजिए, उसके बाद आप बाकी की चीजें आप समझाइएगा, ठीक है। आइए पहले हम समझ लेते हैं आईएमएफ, इनको इन शॉर्ट पहले मैं एक काम करता हूं आप सभी के लिए एक फ्रेमिंग बना देता हूं कि एसडीआर यदि आपने पढ़ना है या एसडीआर यदि आपने लिखनी है तो किन किन चीजों का आपके पास होना या किन किन चीजों को लिखना मस्ट है। बड़े प्रश्न अगर आते हैं तो वहां पर क्या क्या चीजें आपके पास होनी ही चाहिए आपके उत्तर में। पहले इसकी चर्चा करते हैं। ज्यादातर हमने इसी प्रकार से आपका सोल्यूशन यहां पर कराया है, इसी प्रकार से आपको समझाने की कोशिश की है कि फ्रेमिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप फ्रेमिंग देखें, ये हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आइए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल एसडीआर की हमने यहां पर बात करी, तो एसडीआर क्या है, what is this SDR? SDR का फुल फॉर्म क्या है? फुल फॉर्म यानी कि पूर्ण रूप जो है वो क्या है अपने को लिखना है यहां पर, ठीक। <coughs> क्यों लेकर आया गया, मतलब आवश्यकता क्यों पड़ी, वाई, ये आपके लिए जरूरी है बताना किसी चीज की, क्योंकि आईएमएफ में नहीं था पहले। आईएमएफ जब बना था, ठीक है ना, 44, तो उस दौरान इसको हम लेकर नहीं आए थे। 69 में आया, उनहत्तर में इतने लेट क्यों आया, तो उसके पीछे की बीच कहानी होगी या कुछ चर्चाएं होंगी, क्योंकि बड़े आंसर में आपको सारी चीजें लिखनी होंगी। मैंने पहले कहा छोटे क्वेश्चन में क्या है और कौन कौन उसके आ, आ, जो करेंसीज वाले जो देश हैं आपको उनके नाम लिखने और उनकी करेंसीज के नाम लिखनी, दैट्स इट, उसके अलावा कुछ करना नहीं है। क्यों एसडीआर की आवश्यकता क्यों पड़ी, कौन कौन जो है उस एसडीआर बास्केट में शामिल, एसडीआर बास्केट में शामिल, एसडीआर बास्केट में शामिल करेंसी या मुद्राएं, अब मुद्राओं को लिखोगे तो ऑफकोर्स आप देश को भी लिखेंगे, तो मतलब एक ही हो जा रहा है, मतलब ये दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। सीधी सी बात है भाई, अगर मैं रुपया लिखता हूं तो इसका मतलब वो इंडिया का जिक्र कर रहा है, यदि मैं यूएस डॉलर लिखता हूं तो वो डॉलर यानी कि अमेरिका का जिक्र कर रहा है, अगर वो पाउंड की या पाउंड स्टर्लिंग की बात करता है तो वो आपका यूके ब्रिटेन का जिक्र कर रहा है, अगर वो जापानीज यानी कि येन की बात करता है तो जापान का जिक्र कर रहा है, युआन की अगर वो बात करता है तो फिर वो चाइना का जिक्र कर रहा है। तो मुद्रा यानी कि करेंसी, जैसे ही करेंसी आएगा तो देश के नाम भी आपको ऑटोमेटिकली अपने को यहां पे लिखने हैं। अब यहां पर देश में अपने को देखना है उनका प्रतिनिधित्व या परसेंटेज या प्रतिनिधित्व, कि भाई ठीक है हमने रख तो दिया इन पांच मुद्राओं को, लेकिन कितना कितना उनका रेशियो है, परसेंटेज है ये, ठीक है। इसके बाद <clears throat> ये कैसे काम करता है, कैसे काम करता है, ठीक है, क्यों आया, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। 1969 के दौरान, ठीक है। तो ये आपके लिए जो है आपका फ्रेमिंग की, और चाहे तो आप फिर आप रिसेंट जो भी चीजें यहां पर होंगी, रिसेंट जो अपडेट है, और साथ ही साथ भारत का कोटा, ये कि भाई इसमें खैर भारत का कोटा आईएमएफ में होता है ना कि एसडीआर में, है ना, तो ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो आप वहां पर आप बता देना कि भाई कोटा जो है वो आईएमएफ में है, एसडीआर में नहीं होगा। या यूं कहना कि एसडीआर का जो अगर मैं पैसे की वहां पर मैं बात करूंगा, एसडीआर के करेंसीज की जब हम यहां पर बात करेंगे तो कोटा जो होगा वो आईएमएफ में होगा भारत के लिए, एसडीआर में भारत का कोटा हां संभावित जरूर हो सकता है, अभी फिलहाल नहीं है, एट प्रेजेंट यहां पर आपके पास नहीं है। तो इसको आप मोटे मोटे साफ अक्षरों में बताना कि फिलहाल यहां पर यह चीज जो है वो अपने पास नहीं है, ठीक। तो इस पर आधारित जो है आपके आंसर होने चाहिए। ये एक बार स्क्रीनशॉट देखिए, इस प्रकार की चीजें आप अपने पास रेडी आप जरूर रखा करें, आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन सारी चीजों को। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एसडीआर है क्या चीज। तो जब आईएमएफ के पास जो राशि होती है उस आईएमएफ के द्वारा अन्य देशों को लोन दिया जाता है। अच्छा, आईएमएफ लोन कब देता है? आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, ये दो चीजें हमारे पास होती है, दोनों हमारे वित्तीय संस्थान है, दोनों ब्रेटन वुड्स समझौते के दौरान 1944 में ये जो है आए थे, इनका अस्तित्व हुआ था। अमेरिका सबसे बड़ा शेयर धारक है इन दोनों में ही, और कहीं ना कहीं उनका डोमिनेंस है, उनका प्रभुत्व है, उन्हीं के दिमाग की उपज है। बेसिक से जो छोटा सा डिफरेंस मैं यहाँ पर बता देता हूँ, क्योंकि ये जो पार्ट है जो हम बता रहे हैं यहाँ पर, इसका लेना देना नहीं है इस टॉपिक से, लेकिन एटलीस्ट आपको उसके बारे में थोड़ी बहुत हल्की फुल्की जानकारी जो है वो होनी चाहिए। सो एसडीआर के बारे में जानने से पहले थोड़ा सा आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के बारे में भी हम यहाँ पर जानेंगे। दोनों संस्थानों का जो उद्देश्य है वो डिफरेंट डिफरेंट है। एक जो है उसका नाम ही है आईबीआरडी, एक संस्था उसके अंतर्गत आती है वर्ल्ड बैंक के अंतर्गत, और ये काम करता है पुनर्निर्माण और विकास के लिए। मतलब अगर कोई डेवलप्ड नेशन है या कोई डेवलपिंग नेशन है, उसको कहीं पे लाइक शिक्षा से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित या किसी दूसरे एनर्जी से संबंधित किसी चीज में और डेवलपमेंट करना है, तो उसके लिए जो लोन लिया जाता है, जो लेंडिंग मनी करी जाती है, वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा किया जाता है। वहीं आईएमएफ का जो काम होता है मुख्य रूप से ऐसे देश जो गरीब है या ऐसे देश जिनकी वित्तीय स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है या जिनके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बहुत कम रह गए हैं, जैसे कि आपने हाल ही में श्रीलंका में देखा था कि हालात जो है काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी, उनके पास जो विदेशी मुद्रा भंडार है बिल्कुल लगभग खत्म हो चुके थे। ये विदेशी मुद्रा भंडार क्या, इसकी भी मैं चर्चा करूंगा बीच में, ठीक है। तो जिनके पास ये सारी चीजें खत्म हो चुके हैं, वैसे देशों की सहायता करना, वित्तीय स्थिरता को बनाए रखना, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मेंटेन रखना, ये काम होता है एसडीआर, सॉरी ये काम होता है आईएमएफ का, यानी कि अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष का। अब इसी के तहत इनका एक जहां से मनी दिया जाता है या जहां से पैसा दूसरे देशों को दिया जाएगा। अब ध्यान से समझिएगा, मैं दूसरा स्लाइड ले लेता हूं। आईएमएफ जो है, आईएमएफ ये हम मान लेते हैं श्रीलंका को क्या दे रहा है, पैसा दे रहा है। ये श्रीलंका को क्या दे रहा है, पैसा दे रहा है, ठीक है, ध्यान से समझना। अब आप ये भी मान के चले कि आईएमएफ के जो सदस्य होते हैं और वही आपके वर्ल्ड बैंक के भी सदस्य होंगे, या यूं कहें कि यदि आपने वर्ल्ड बैंक की सदस्यता ली है या आईएमएफ की सदस्यता ली है तो डेफिनेटली आप वर्ल्ड बैंक के सदस्य वैसे ही बन जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक आईएमएफ के हैं और दूसरा फिर वर्ल्ड बैंक के आप नहीं बन पा रहे हैं, या वर्ल्ड बैंक के और आईएमएफ के नहीं बन रहे हैं। अगर आप आईएमएफ हैं तो डेफिनेटली वर्ल्ड बैंक के सदस्य वैसे ही बन जाएंगे। लगभग 190 के आसपास जो देश है इसमें शामिल है, मतलब दुनिया के लगभग लगभग <laughs> कुछ देश को छोड़ के लगभग लगभग सभी के सभी जो देश हैं यहां पर शामिल हैं, राइट। अब यहां पर हम देख पाते हैं कि सभी देशों की अपनी खुद की अलग अलग करेंसीज हैं, यानी कि मुद्राएं जो हैं वो डिफरेंट है। समझना इसकी आवश्यकता या ये पांच करेंसी का जो कंसेप्ट है ये कैसे आया है। अलग अलग देशों की मुद्राएं जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, करेंसी जो है आपकी अलग अलग आपको देखने को मिलेगी। करेंसी का मतलब क्या होता है भाई, जैसे उदाहरण के तौर पे ध्यान से समझिए, अगर मैं यहां से कोई भी दूसरा देश जाता हूं, <coughs> फॉर एग्जांपल मैं मलेशिया गया <coughs> या फिर सिंगापुर गया या इंडोनेशिया, थाईलैंड कहीं पर गया, मेरा इंडियन रुपी वहां पे नहीं चलेगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा। किसमें, उस मुद्रा में जहां पर मैं जा रहा हूं, जिस देश की मुद्रा में मुझे या जिस देश में मुझे जाना है उस देश की मुद्रा में मुझे अपनी करेंसी को कन्वर्ट करनी पड़ती है।
अब ये समस्या आप समझिए, अगर 190 देश हैं, 190 देश को अगर हर किसी चीज को लेना देना करना पड़े, जैसे मान लेते हैं 190 देश में हम इंडियंस हैं और हम एक चीज मलेशिया से ले रहे हैं, एक चीज कुआलालंपुर, एक चीज हम थाईलैंड से ले रहे हैं, एक चीज हम इंडोनेशिया से ले रहे हैं, एक हम इक्वाडोर से ले रहे हैं, एक हम गिनी से ले रहे हैं, राइट, एक हम वहां से क्रोएशिया से, ऐसे बहुत सारे अलग अलग देशों से ले रहे हैं और सबकी करेंसीज अलग अलग है। तो हम हम हर जगह अपनी चीजों को एक्सचेंज नहीं करा सकते। So most of the cases में क्या होता है, जब अंतरराष्ट्रीय व्यापार होता है या पैसे का जब लेन देन होता है, ठीक है, विशेष रूप से आईएमएफ के द्वारा, क्योंकि ये कहानी जो है आईएमएफ के अंतर्गत आती है, याद रखना, मतलब एसडीआर की जो कहानी है वो आईएमएफ के लिए है, ये अलग नहीं है। तो आईएमएफ के अंतर्गत जहां पे हम देख रहे हैं तो हमने एक पांच कॉमन करेंसीज रखी है और ये करेंसी जो होती है जिसकी हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं, मतलब एसडीआर जो है ये कोई एक मुद्रा नहीं है, ये कोई एक करेंसी नहीं है, बल्कि करेंसी का एक बास्केट है, बास्केट, राइट। मैंने कहा कि भाई मैं चार पांच लोग मिलकर मैंने एक पैसे जमा किए और हमको यहां से किसी को उधारी देना है। जैसे हमने कहा ना कि श्रीलंका को हमको यहां पर उधारी देनी है, श्रीलंका को जब उधारी मिलेगा या श्रीलंका को जब पैसे मिलेंगे तो ये इन्हीं पांच करेंसीज के अंतर्गत, यानी कि जो आपके पांच करेंसीज यहां पर चले हम आपको बता देते हैं, वैसे मैंने उस समय बताया भी था। एक आपको क्या मिल जाएगा, अमेरिकी डॉलर मिलेगा, चाइना का युआन मिल जाएगा, ये यूएस का हो जाएगा, चाइना का हो जाएगा, इसके बाद जापानीज येन आपको देखने को मिलेगा, <coughs> पाउंड रहेगा, ये आपका यूके का पाउंड स्टर्लिंग बोलते हैं एक्चुअली इसको, और उसके बाद यूरो, ये पूरा यूरोपियन यूनियन का है। तो इस प्रकार की चीजें जो है आपको यहां से देखने को मिलेंगे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। इसमें आप लोग एक चीज देखिए, जब इनको पैसे दिए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो इस फॉर्मेट में या इन्हीं रूप में वो आपको देगा, या आपके पास लिबर्टी होगी कि आप इनमें से किस रूप में पैसा लेना चाहते हैं। या आप ऐसे समझिए कि भाई आपने 100-150 लोगों ने मिलकर एक ग्रुप बनाया, 100-150 लोग मिलकर एक ग्रुप बना रहे हैं और सब के सब पैसे जमा कर रहे हैं, या सब के सब कुछ ऐसे आइटम जमा कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं एक मनी में कन्वर्ट होगा। 100 में से कोई पता चल रहा है कि कोई सोना जमा कर रहा है, कोई पता चल रहा है अपना कार जमा कर रहा है, कोई बाइक जमा कर रहा है, कोई जमीन जमा कर रहा है, लेकिन हमको एक कॉमन करेंसी चाहिए जिससे हम उस चीज को एक मनी के रूप में कन्वर्ट कर सकें। तो कॉमन करेंसी के लिए एक हमने तय किया कि भाई देखिए अब हम जो चीज हम लेकर चल रहे हैं यहां पर, या फिर हम बहुत सारे पैसे इकट्ठा करते हैं, 10 के नोट, 20 के नोट, 100, 50 एंड ऑल ऐसा। तो मैं तय करता हूं कि यार इतने सारे चिल्लर में तो मैं काउंट नहीं कर सकता, मेरे लिए बहुत समस्या हो जाएगी। मैं काम करता हूं सभी नोटों को हम जो है वो कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लेते हैं हमारे पास दस-दस रुपए के 10 नोट हो गए, तो ये कितना बन गया बेटा, ये आपका बन गया सौ रुपए बन गया, राइट। और दस दस रुपए के दस नोट के बदले मैं क्या दूंगा, किसी को सौ रुपए दे दूंगा। एकदम सिंपल है, मतलब उसका कुछ लॉस नहीं हो रहा, उसका कुछ नुकसान नहीं हो रहा है। ये थोड़ा सा आसान समझना, इसलिए यहां पर वैसा नहीं होता, यहां पर सीधा सीधा करेंसी चेंज हो जाती। इस एग्जांपल जो मैं दे रहा हूं इसमें करेंसी चेंज नहीं कर रहा हूं, मैं केवल यह कह रहा हूं दस रुपए का दस नोट है, इसको मैं सौ रुपए के एक नोट के बराबर समझूंगा। आप ये मान के चलिएगा, जैसे हम रुपीस की बात करते हैं, ठीक है, अभी एट प्रेजेंट जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कहते हैं अस्सी रुपया, तो ये बराबर होगा लगभग एक डॉलर के, ठीक। वैसे श्रीलंका का जो भी व्हाटएवर करेंसीज होगी उसके रेशियो में जो भी डॉलर होगा, जो भी यूरो होगा, जो भी आपका युआन या येन होगा, उसमें पैसा इनको दिया जाएगा। यह व्यवस्था इसलिए लेकर आई गई है ताकि यूनिफॉर्मिटी यानी कि एक रूपता जो है वो बनी रहे। मैंने पहले बताया कि अगर एक सौ नब्बे देश अपने हिसाब से अगर ये सब चीजें करने लगे तो बहुत भारी अव्यवस्था आ सकती है और हर कोई चाहेगा कि एक दूसरे के आ, आ, क्या बोलते हैं करेंसीज के रूप में लेना या देना स्वीकार करे। ये अव्यवस्था ना होकर के पांच टॉप करेंसीज जो होती हैं उनको रखा गया और इसी को कहा गया एसडीआर यानी कि विशेष आहरण अधिकार। हमने यहां पर आपको बताया कि इसके अंतर्गत जो है ये आप देख सकते हैं यूएस डॉलर है, यूरो है, चाइनीज युआन है, जापान येन और पाउंड स्टर्लिंग है। सबसे इंपॉर्टेंट आप ध्यान दीजिएगा, खैर ये वाला आपको याद रखने की नीड नहीं, ये वाला जो कॉलम है आप इस कॉलम को आप जरूर याद रख सकते हैं। दो हज़ार बाईस में इसको क्या किया गया है, रिव्यू किया गया है। दो हज़ार बाईस में जब रिव्यू किया गया तो डॉलर की जो वैल्यू है वो तिरालीस दशमलव तीन आठ प्रतिशत है, यानी कि इसका जो वेटेज है याद रखना, टोटल आप दिखा लेंगे तो लगभग सौ आपका यहां पर मिलेगा। यानी कि मैं यूं कहूं कि अगर मेरे एसडीआर बास्केट में सौ हमारे पास करेंसीज हैं या सौ वैल्यू हैं, तो इस सौ वैल्यू का तिरालीस दशमलव तीन आठ प्रतिशत अकेला डॉलर है। उनतीस पॉइंट थ्री वन आपका यूरो मिलेगा, बारह दशमलव दो आठ जो आपको देखने को मिल रहा है वो आपको मिल जाएगा चाइनीज युआन। ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, पहले दस वर्ष के आसपास हुआ करता था, इसको बढ़ा दिया गया है। आपका जापानीज येन थोड़ा कम हुआ है और पाउंड स्टर्लिंग भी थोड़ा सा आपका कम हुआ है, तो सेवन पॉइंट फाइव नाइन और सेवन पॉइंट फोर फोर ये इनकी वैल्यूज है। ये वैल्यूज को आप लोग जरूर याद रखिएगा ये क्वेश्चंस, क्योंकि ये अगले आने वाले पांच सालों के लिए लगभग फिक्स हो चुके हैं, इसमें कोई किसी भी प्रकार का आपको परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो, जो डेटा है ये आपके यहां पर फिक्स होने वाले हैं, ठीक है। मैंने यहां पर बताया कि क्या है ये चीज हमने बता दी, फुल फॉर्म हमने बता दी। अब हमने बताया कि क्यों आया, तो क्यों आने का पीछे का जो कारण वही है, उन्नीस सौ उनहत्तर के पहले, नाइनटीन सिक्सटी नाइन के पहले होता यह था कि जनरली या तो हम गोल्ड या तो हम डॉलर के रूप में इन चीजों का लेना देना करते थे। समय यह भी हो सकता है या कंडीशन यह भी हो सकती है कि किसी समय आपका जो डॉलर की वैल्यू अचानक कम हो जाए या डॉलर जो है औंधे मुंह गिर जाए। जैसे समटाइम्स आपने देखा होगा कि रुपया लगातार नीचे जाता है। डॉलर और रुपीस के बीच का जो रिलेशन है, रुपये के नीचे के गिरने का मतलब होता है यदि आज one dollar is equal to eighty rupees है और कल के डेट में one dollar is equal to अगर नाइनटी रुपीज हो गई, इसका मतलब रुपया आपका गिर गया। आपको लगता होगा अरे सर कैसे गिर जाएगा, अस्सी से नब्बे हो गए तो बढ़ गया। आप ऐसे समझे कि भाई जिस चीज को आप पहले, है ना, जिस चीज को पहले आप अस्सी रुपए में खरीदते थे, आज उस चीज को आप नब्बे रुपए में खरीद रहे हो। इसका मतलब वो चीज क्या हो गया, आपका महंगा हो गया। मैं यूं कह रहा हूं कि वन डॉलर लेने के लिए पहले मुझे अस्सी रुपए खर्च करने पड़ते थे, आज वन डॉलर लेने के लिए मुझे नब्बे रुपए देने पड़ रहे हैं। आप ये मान के चले ना कि डॉलर जो है वो कोई करेंसी नहीं, डॉलर जो है आप ये बस मान लीजिए कि एक वस्तु है, एक सामान है, आप उसको खरीद रहे हो। तो एक डॉलर खरीदने के पीछे पहले आपको अस्सी रुपए खर्च करने पड़ते थे, आज एक डॉलर को खरीदने के पीछे आपको नब्बे रुपए खर्च करने पड़ रहे हैं। इसका मतलब आपका रुपए का जो वैल्यू है वो गिर चुका है, आप अधिक रुपए देकर एक डॉलर खरीद रहे हैं। ऐसी स्थिति में सोचा कि कभी डॉलर की वैल्यू डाउन हो गई, डॉलर की वैल्यू कभी कम हो गई, ऐसे में हम हड़बड़ाए नहीं, ऐसे में हमारे पास कोई विकट स्थिति ना हो, तो इसलिए हमने गिन के पांच ऐसे टॉप जो करेंसीज होती हैं जिनमें सबसे ज्यादा ट्रेड है, जिनमें सबसे ज्यादा लेन देन होता है, उसको हमने यहां पर चुना है। तो मैंने बताया ना कि इसको हर प्रत्येक पांच वर्ष में, मतलब ये आपका परमानेंट फिक्स नहीं है, ये जो रिव्यू किया जाता है प्रत्येक फाइव ईयर में किया जाता है। इसको आप जरूर याद रखना, प्रत्येक पांच वर्ष में, प्रत्येक पांच वर्ष में इसकी रिव्यू करी जाती है। ठीक है, ये अपने नाम यहां पे लिख देना है। ठीक, क्यों आया मैंने यहां पर आपको बता दिया। एसडीआर में बास्केट में शामिल मुद्राओं के नाम आपने यहां पर लिखने हैं, जो नाम मैंने यहां पर बताया, ये वाले कॉलम में आप देखिएगा, ये नाम आपने बताने, साथ ही साथ उन देशों के नाम यहां पर भी बताने हैं। कैसे काम करते हैं ये भी मैंने यहां पर आप लोगों को बता दिया। यदि कोई देश, उदाहरण के तौर पर हमने यहां पर बताया था, यदि कोई देश पैसा लेना चाहता है, यदि कोई देश उधारी लेना चाहता है, तो उसको उस बास्केट, उस बास्केट में से उतने अनुपात के, उसके रेशियो के हिसाब से उनको पैसा दिया जाता है। यहां पर आपने कई बार यह भी सुना होगा, जैसे उदाहरण के तौर पे सर इसमें हमारा देश भारत नहीं है, तो क्या हमारे लिए ड्रॉबैक है? जी हाँ, बिल्कुल हमारे लिए ड्रॉबैक है। मतलब जो देश इसमें शामिल है कहीं ना कहीं उनका प्रतिनिधित्व है, कहीं ना कहीं उनका प्रभुत्व है, कहीं ना कहीं उनका डोमिनेंस है। क्यों है, कैसे, आप इसको समझिएगा। जैसे समटाइम्स क्या होता था, जब श्रीलंका और भारत के रिश्तों की बात करी जाती है, बीच में जब चाइनीज रिलेशनशिप आ जाता है श्रीलंका के साथ, तो कई बार आपने सुना होगा यदि श्रीलंका, जैसे हम्बनतोटा पोर्ट की जब हम बात करते हैं या कुछ और ऐसी घटनाओं की जब हम बात करते हैं, तो आपने सुना होगा कि कई बार श्रीलंका जो है वो दबाव में आकर भारत विरोधी कार्यक्रम को स्वीकार लेता है, या चीन के दबाव में आकर वो भारत विरोधी कुछ गतिविधि ऐसे अपना लेता है। तो आपको लगता होगा कि ऐसा क्या दबाव है, चाइना ने ऐसा क्या उस पर प्रेशर डाल रखा है, वो तो हमारा पड़ोसी है, हम जब चाहे जैसा ट्रीट कर सके, चाइना ने ऐसा उसके साथ क्या कर रखा है। देखिए, चाइना कुछ चीजें जो है उसको जबरदस्ती करवाता है या उसकी मजबूरी का फायदा उठाता है। आप ऐसे समझिए, एक सिंपल उदाहरण मैं आपको यहां पर बताता हूं <clears throat> क्यों वेटेज इनका इंपॉर्टेंट है, वो मैं यहां पर आपको डील कर रहा हूं, वो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। ये इंडिया है, ये जस्ट बगल में यहां पर श्रीलंका है, और ये काफी दूर में यहां पर कौन है, चाइना है। ठीक है ना, ये एक घर है, आप मान के चलिए ये एक घर है, ये आपके पड़ोसी का घर है, और ये कोई आपके दोस्त है, कोई आपके दुश्मन का घर है। ठीक, दुश्मन ही समझ ली, चाइना जो है वो कौन सा दोस्त है हमारा, ये आप हैं, ये आपका पड़ोसी है, और ये आपका कोई दुश्मन है जो काफी दूसरे कॉलोनी में रहता है। ये आपका पड़ोसी बिल्कुल आपकी कॉलोनी में रहता है और ये आपसे मित्रवत व्यवहार रखना चाहता है, आप भी उससे मित्रवत व्यवहार रखना चाहते हैं क्योंकि आपका पड़ोसी है, आप ज्यादा तामझाम में नहीं करते। लेकिन होता क्या है ना कि आप अपनी स्थिति उतने अच्छे से नहीं संभाल पा रहे हैं और आप अपने पड़ोसी को उतना ज्यादा हेल्प भी नहीं कर पाते। मतलब आपका घर अच्छा खासा है, बढ़िया आलीशान है, लेकिन आपकी कंडीशन भी थोड़ी सी क्रूशियल है, आपकी कंडीशन भी थोड़ी सी अभी लाइक स्ट्रगलिंग पीरियड में है। आप एकदम ऐसा नहीं कि आप बहुत अच्छा कमा ले रहे हैं या बहुत टॉप में है, आप एक मध्यम वर्ग जो जीवन है वो जी रहे हैं। आपका पड़ोसी जो है वो थोड़ा सा गरीब है, उसका जो घर है वो सिंगल स्टोरी है, छप्पर वाला है। अब ये जो दुश्मन है ना, ये आपके क्या बोलते हैं कि भाई सुन, तेरे घर के आंगन में मैं टाइल्स लगवा देता हूं, तेरे लिए मैं एक गाड़ी खरीद के दे देता हूं। मतलब ये ना जबरदस्ती का उन उसको थोड़ा सा चढ़ा दे रहा है, राइट। या यूं कहें कि जब इसको आर्थिक तंगी महसूस होती है, जब इसको कमी कुछ महसूस होती है, तो ये सहायता हमसे मांगता है। हम सहायता जरूर करते हैं, लेकिन हमसे ज्यादा अधिक सहायता कौन कर देता है? ये कर देता है। या यूं कहें कि देख भाई ऐसा है ना कि तेरे पास जितना जगह है ना, तो तू अपना जो कॉरिडोर वाले एरिया है ना, तू मेरे को दे दे, वहां पर मेरे को ना वहां पे कुछ दुकान चलाने का है, मेरे को वहां पे कुछ करने का है, और बदले में ना तेरे को जो लेना है वो कर ले करके। तो ये बंदा जो सोचता है यार मेरे लिए तो कुछ अच्छा हो रहा है, चलो ठीक है मैं इसकी बात मान लेता हूं। ये बात की बात है कि वो ट्रैप में फंस जाता है। और इसको ये भी पता है कि बड़े स्तर पर आने वाला जो मेरे पास उधार है ये कहां से आएगा बेटा, ये आईएमएफ से आने वाला है। इसमें कहीं ना कहीं इसका डोमिनेंस है और आपका वहां पर कोई डोमिनेंस नहीं है। मतलब उस एसडीआर बॉक्स में उनको पता है कि चाइना का रोल ठीक ठाक होने वाला है, 12% समथिंग, और ये किसी समय पर वो उसको विथड्रॉ भी कर सकता है, या यूं कहें वहां से पैसा देने के लिए कहीं ना कहीं वो अड़ंगा भी डाल सकता है। ऊपर से वो आपका जो सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर भी है, हालांकि इसमें आईएमएफ से लेने देना नहीं है, लेकिन एक प्रभाव तो पड़ता है, एक उसका जो डोमिनेंस है वो तो आता ही है। तो चाइना को, सॉरी श्रीलंका को यह लगता है कि ठीक है, भले जो चाइना है उसका नीति सही नहीं है या उसका जो व्यू है वो सही नहीं है, फिर भी मजबूरी में मेरे को उसकी बात माननी पड़ेगी। तो सेम कहानी यहां पर आपने कई बार सुनी भी होगी कि एसडीआर बॉक्स के चलते या यूं कहें आईएमएफ में उनके डोमिनेंस के चलते कई बार श्रीलंका को उस चीज का खामियाजा भुगतना पड़ता है या फिर चाइना के दबाव में उनको अपनी चीज करनी पड़ती है। तो एसडीआर बॉक्स जो बास्केट में बास्केट में जो हमारा जो कंट्री का यानी कि हमारे देश की करेंसी का अगर आएगा, देर सबेर कभी तो आएगा, ऐसा उम्मीद हम जताते हैं, अगर आता है तो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। अच्छा, इसी को लेकर भी कई बार आपने सुना होगा कि हम बहुत सारे देशों के साथ लाइक रुपए में हम ट्रांजेक्शन कर रहे हैं या यूपीआई जो है हम यहां पर चला रहे हैं, ठीक है, सिंगापुर के साथ किया हमने, नेपाल के साथ किया, तो दो तीन देशों के साथ किया। तो जैसे जैसे हमारे करेंसी की वैल्यू बढ़ेगी, अभी हमारी करेंसी की वैल्यू उतनी नहीं है, हमारा पावर उतना नहीं है, जैसे जैसे हमारे करेंसी की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे हम इसमें एक लक्ष्य जो है वो प्राप्ति करेंगे, या यूं कहें कि एसडीआर की तरफ हम बढ़ते चलेंगे। और यहां पर जो हम देख पा रहे हैं इस बास्केट की जब हम यहां पर बात कर रहे हैं तो हो सकता है एक आध को यहां पे हटाया जाए और हमारी करेंसीज को यहां पर ऐड कर दी जाए, लेकिन ये अभी इतना आसान नहीं है, इसमें हमको अभी और समय की आवश्यकता पड़ेगी।
So this is all about the SDR. अगर आईएमएफ के बारे में और आपको यहाँ पर जानकारी लेनी है तो कुछ बेसिक चीजें यहाँ पर दी गई हैं जिसको आप देख सकते हैं। ये जैसे कि स्थापना जो है 1944 में करी गई है, उन्नीस, अ, वन नाइंटी इसके जो एक्टिव मेंबर्स हैं, लगभग आपके 150 जो, अ, सदस्य जो हैं यहाँ पर अलग-अलग देशों से, मतलब 150 देशों से अलग-अलग सदस्य आपको मिलेंगे। 24 यहाँ के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं, यानी कि कार्यकारी निदेशक यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, है ना। अलग-अलग आपको लेंडिंग अरेंजमेंट्स यहाँ पर, अ, देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इनकी जो, अ, उपलब्धता है, जो लोन इन लोग प्रोवाइड कराते हैं, उसमें भी लगातार आपको ग्रोथ यहाँ से देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ा बहुत आप आईएमएफ के बारे में यहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी और जो कौन सा पार्ट है, इसमें एक और पार्ट आपका बचेगा, मतलब एक पार्ट एक सेक्शन में स्पोर्ट्स का बताऊंगा, मतलब सेकंड जो लेक्चर होगा। थर्ड आपको किस पर वीडियो चाहिए फटाफट आप कमेंट कर दें। मैं चाहता हूं कि आपके कमेंट आएंगे तो मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मेरे पास 1 टू 2 डेज का टाइम रहेगा नेक्स्ट वीडियो के शूट में। तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों की तरफ से वो कमेंट आ जाए और मैक्सिमम कमेंट आए, जिनके ज्यादा कमेंट्स होंगे, लाइक जिनकी, अ, डिमांड ज्यादा होगी। जैसे आप सभी ने, अ, इसे पर यहां पर, अ, वीडियोस के लिए मैंने कहा भी था कि छत्तीसगढ़ आधारित एक ऐसे पे एक वीडियो आएगा। जी हाँ, बिल्कुल आएगा, अ, मोस्ट प्रोबेबली 4-5 दिन में वीडियो भी आ जाएगा आपके पास, ठीक है। सो उस पे भी आप बता दीजिए। ऐसे वाला टॉपिक मैंने छत्तीसगढ़ वाले टॉपिक में करना, अ, मैं कमेंट करने को कहा था। आप पेपर 7 के पार्ट 2 पर किस टॉपिक पे पर्टिकुलर वीडियो चाहिए, स्पोर्ट्स वाला मत करना, स्पोर्ट्स वाला मैं खुद अभी एक वीडियो आ जाएगा, है ना, मतलब जस्ट विद इन ए 24 आवर एक वीडियो आ जाएगा, वो लगभग शूट हो चुका है। तो इस पर यानी कि संस्थाओं से संबंधित किस टॉपिक से संबंधित आपको वीडियो चाहिए, ये आप कमेंट में बता दीजिए, तो मैं उस पर आधारित एक वीडियो आप लिए लेके आऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, बने रहे हमारे साथ competition Community के साथ। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, जय हिंद।